इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, ये एक दूसरे को कैसे रहेंगे? परपेंडिकुलर, एक दूसरे को परपेंडिकुलर। तो में हम स्टोन डाल रहे हैं तो रिपल क्रिएट होंगे। आपने देखा होंगे कि इस तरह के रिपल इसमें क्रिएट हो जाएंगे। हेलो स्टूडेंट, giri Tutorials के अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज 11th का हम साउंड चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। 11th का साउंड चैप्टर आज से स्टार्ट हो रहा है फिजिक्स का। तो यहां से हमारा बेसिक स्टार्ट होता है। एक्चुअली साउंड चैप्टर 9 से आपने सीखा होगा, 9, 10th and then 11th। 11th तक आपको साउंड का चैप्टर रहेगा। 12th में साउंड चैप्टर नहीं है, तो 11th में हमें अभी एडवांस थोड़ा साउंड चैप्टर पढ़ना है। लेकिन इसकी जो कंसेप्ट है, साउंड चैप्टर में जो भी कंसेप्ट आने वाले हैं वो आपको 12th में बहुत काम आने वाले हैं। मीन्स जो आपने 9 से स्टडी किए, वेवलेंथ से लेके जो भी प्रॉपर्टीज है वो सारी प्रॉपर्टीज में हम वापस बेसिक प्रॉपर्टीज सीखने वाले हैं। ठीक है, तो साउंड अगर हमें सीखना है तो पहले हमें पता होना चाहिए कि साउंड है क्या। ठीक है, साउंड कैसे क्रिएट होता है वो सभी चीजें हमें सीखनी है। लेकिन साउंड बेसिकली एक एनर्जी है या ये वेव है। ये क्या है? Wave. Sound is nothing but a wave. अब वेव होता क्या है? तो साउंड सीखने से पहले हमें वेव पता होना चाहिए कि वेव क्या होगा, तो हम साउंड सीख सकते हैं। तो आते हैं पहले वेव टॉपिक पे आते हैं। वेव क्या होता है? सिंपल एग्जांपल, अगर हमारे पास ओके ये वाटर सरफेस है, ये क्या है? Water surface. अब इस वाटर सरफेस पे हमने एक स्टोन ड्रॉप कर दिया, स्टोन को हमने ड्रॉप कर दिया। अब होगा क्या? अगर वाटर सरफेस पे हम स्टोन डाल रहे हैं या वाटर में हम स्टोन डाल रहे हैं तो रिपल क्रिएट होंगे। आपने देखा होंगे कि इस तरह के रिपल इसमें क्रिएट हो जाएंगे। जैसे ही स्टोन गिरेगा तो यहां से रिपल आना स्टार्ट हो जाएगा और सरफेस ऐसा हो जाएगा, वाटर का सरफेस। तो अब हुआ क्या, वाटर सरफेस एकदम स्टेडी था, हमने उसमें स्टोन डाला, स्टोन की वजह से डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गया। स्टोन की वजह से क्या हो गया? डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गया। अब इस डिस्टर्बेंस को ही हम क्या कहते हैं? वेव। तो वेव, पहला पॉइंट, वेव है क्या? डिस्टर्बेंस है। वेव क्या है? डिस्टर्बेंस। याद रखो, वेव क्या है? डिस्टर्बेंस है। अब ये डिस्टर्बेंस करता क्या है? जैसे ही स्टोन गिरेगा तो होगा क्या, अभी इसी सरफेस को हम इस तरह से पार्टिकल नेचर में ड्रॉ करते हैं कि ये सरफेस किससे बना होता है? मॉलिक्यूल से, वाटर के मॉलिक्यूल से ये बना होगा।
तो ये हमारा वाटर सरफेस था, ये क्या था हमारा वाटर सरफेस। अब जैसे ही स्टोन गिरा तो स्टोन ने अपनी एनर्जी मॉलिक्यूल को दे दी और ये जो मॉलिक्यूल है अपनी जगह पे वाइब्रेट करना स्टार्ट कर दिए। मॉलिक्यूल क्या कर रहे हैं, अपनी जगह पे वाइब्रेट कर रहे हैं। जैसे ही ये मॉलिक्यूल वाइब्रेट करेंगे इसका वाइब्रेशन पास ऑन होता जाएगा, एक मॉलिक्यूल टू दूसरे मॉलिक्यूल ये पास ऑन हो रहा है। अब ये क्या पास कर रहा है, ये एक तो पास कर रहा है एनर्जी, क्या पास कर रहा है, एनर्जी एंड मोमेंटम। तो जब स्टोन गिरेगा पार्टिकल वाइब्रेट करेंगे, एक पार्टिकल वाइब्रेट करेगा वो अपनी एनर्जी दूसरे पार्टिकल को देगा, देन दूसरा पार्टिकल वाइब्रेट करेगा वो अपनी एनर्जी तीसरे पार्टिकल को देगा, तीसरा पार्टिकल वाइब्रेट करेगा वो एनर्जी चौथे पार्टिकल को देगा। ऐसी एनर्जी ट्रांसफर होती जाएगी और मोमेंटम भी ट्रांसफर होगा और उसकी वजह से क्या क्रिएट होगा, वेव क्रिएट होगा। उसकी वजह से क्या क्रिएट होगा, वेव। मीन सपोज हमने स्टोन डाल दिया तो ये पार्टिकल वाइब्रेट करने लगा, उसके नजदीक वाला पार्टिकल देन धीरे धीरे उसको भी एनर्जी मिल रही है वो भी वाइब्रेट करने लगेगा, तो धीरे धीरे सेकेंड थर्ड फोर्थ पार्टिकल ऐसे वाइब्रेट करने लगेंगे और क्या क्रिएट होगा, वेव क्रिएट होगा। तो वेव इज अ डिस्टर्बेंस, ये आपको पता चल गया। अब ये डिस्टर्बेंस करता क्या है, ट्रांसफर एनर्जी एंड मोमेंटम। क्या ट्रांसफर कर रहा है, energy and momentum from one point to another point. तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में एनर्जी और मोमेंटम पास ऑन हो रहा है। लेकिन अब इस केस में पार्टिकल क्या कर रहे हैं, पार्टिकल, ओके, पार्टिकल, अब इस केस में पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं कि नहीं, वो हमें समझना है। देखो पार्टिकल क्या कर रहे हैं, सिर्फ अपनी जगह पे वाइब्रेट कर रहे हैं। पार्टिकल अपनी जगह छोड़ के कहीं भी नहीं जाएँगे। पार्टिकल सिर्फ क्या करेगी, अपने जगह पे वाइब्रेट करेंगे। मीन्स ये एनर्जी देगा, ये पहले वाइब्रेट कर रहा था, ये एनर्जी देगा, देन ये वाइब्रेशन में आ जाएगा, फिर ये अपनी एनर्जी नेक्स्ट वाले को देगा, ये वाइब्रेशन में आ जाएगा। तो पार्टिकल अपनी जगह पे ही रहेंगे और सिर्फ अप एंड डाउन मोशन करेंगे, पीरियोडिक एंड रेगुलर मोशन। तो पार्टिकल क्या होंगे, स्टेशनरी होंगे। स्टेशनरी मीन्स मोशन में होंगे, लेकिन कैसे, जगह नहीं छोड़ेंगे, एट रेस्ट। हम क्या बोल सकते हैं, एट वन पोजीशन, एक ही पोजीशन पे होंगे और क्या करेंगे, ये वाइब्रेट करेंगे। वाइब्रेशन कैसा होगा, पीरियोडिक एंड रेगुलर।
ठीक है, अब वेव को समझने के लिए ये तीन पॉइंट समझने हमें जरूरी है। देखो वेव है क्या? डिस्टर्बेंस है। Wave is a disturbance, okay, which wave is a disturbance which is created in a medium. किसमें क्रिएट हुआ है? मीडियम में। Water is a medium. अब ये डिस्टर्बेंस करता क्या है? Transfer energy and momentum from one point to another point. ये एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक एनर्जी एंड मोमेंटम लेके जाता है। अब जब ये एनर्जी एंड मोमेंटम लेके जा रहा है तो पार्टिकल क्या करेंगे? पार्टिकल ऑफ मीडियम एक ही पोजीशन पे रहेंगे और वाइब्रेट करेंगे। कैसे? वो वाइब्रेशन कैसा होगा? Periodic and regular, periodic and regular. तो ये समझ में आ गया। तो ये होता है वेव, ये होता है वेव। सिंपल लैंग्वेज में wave is a disturbance which transfer energy and momentum from one point to another point and particle of medium remain at a single position and vibrate periodically. So ये होता है वेव। तो वेव समझ में आ गया, ठीक है। अब वेव के बहुत सारे एग्जाम्पल है, वेव के बहुत सारे एग्जाम्पल है। अगर हम एग्जाम्पल देखें तो बहुत सारे वेव आते हैं। एग्जाम्पल कौन से कौन से? अब एक है साउंड वेव जो हम चैप्टर स्टडी करने वाले, एक लाइट वेव है, देन सिस्मिक वेव होते हैं, ओके, मैकेनिकल वेव होते हैं, बहुत सारे वेव होते हैं। तो साउंड, लाइट ये कॉमन है जो हम देखते हैं। और wave create on a water surface, wave create on water surface. अगर आप गिटार बजाते हो तो गिटार की स्ट्रिंग पे भी वेव क्रिएट होता है। जब उसको प्लंग करते हो आप तो क्या होता है? So wave create on string, string of guitar. तो ये सारे वेव के एग्जाम्पल है, ये सारे वेव के एग्जाम्पल। लेकिन सारे वेव सिमिलर नहीं होते, सारे वेव सिमिलर नहीं होते, सारी की प्रॉपर्टीज अलग-अलग हो सकती है। तो इसलिए वेव को टाइप में भी डिवाइड किया गया है। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा टाइप्स ऑफ वेव। तो वेव के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं, ठीक है। पहला जो टाइप हम सीखने वाले हैं वो है मैकेनिकल वेव। फर्स्ट, अब मैकेनिकल वेव किसे कहेंगे? अब जिस वेव को मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, a wave which required material medium for propagation, means medium में अगर उसको आगे जाना है, उसे आगे आगे बढ़ना है, तो उसको मटेरियल मीडियम या की रिक्वायरमेंट होती है। अगर मटेरियल मीडियम नहीं रहेगा तो वो आगे नहीं जा पाएगा। Okay, so mechanical wave Material medium is required for propagation. तो एक जगह से दूसरी जगह पे वेव को जाने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट है। अगर मीडियम नहीं होगा तो ये वेव ट्रैवल नहीं कर सकता। ऐसे वेव को हम क्या कहते हैं? मैकेनिकल वेव। तो इसको मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। अब ये मैकेनिकल वेव, जनरली मैकेनिकल वेव अगर हम स्टडी करने जाए तो उसके दो टाइप होते हैं जो आपने लोअर स्टैंडर्ड में स्टडी किया होगा। सो मैकेनिकल वेव का एक टाइप होता है ट्रांसवर्स वेव एंड सेकेंड होता है लॉन्गिट्यूडिनल वेव। ये भी हम आगे सीखने वाले हैं, लेकिन याद रखो मैकेनिकल वेव के दो टाइप होती है, transverse wave and longitudinal wave, और इसको मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, विदाउट मीडियम ये ट्रेवल नहीं कर सकता। अब इसके एग्जाम्पल देखेंगे हम। इसके example, wave create on water surface, next sound wave, wave create on a water surface, sound wave, ये किसमें आते हैं? मैकेनिकल वेव में आते हैं। किसमें आते हैं? मैकेनिकल वेव में आते हैं। ठीक है, ये समझ में आ गया। ये हो गया एक टाइप। दूसरा टाइप, दूसरा टाइप है हमारा E M wave. E M wave means electromagnetic wave. इसके ऊपर पूरा चैप्टर है, 11th में आपको एक चैप्टर है, 12th में भी कंसेप्ट कुछ आने वाले हैं, लेकिन अब बेसिक स्टडी करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता क्या है। इट इज अ पीरियोडिक और regular vibration of electric and magnetic field. ये देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नाम क्या कहता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मींस इसमें दो फील्ड होते हैं। ओके, एक होता है इलेक्ट्रिक फील्ड एंड दूसरा होता है magnetic field. So regular vibration of electric and magnetic field produce EM waves. किससे होता है?
और पीरियोडिक मोशन इन इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में अगर पीरियोडिक मोशन होता है दोनों में तो उसकी वजह से क्या क्रिएट होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। अब इसमें इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड ये एक दूसरे को परपेंडिकुलर रहते हैं। कैसे रहते हैं? एक दूसरे को परपेंडिकुलर रहते हैं। तो ईएम वेव किससे बनता है? इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड से। तो पीरियोडिक वाइब्रेशन और periodic motion in electric and magnetic field, और दोनों का पीरियोडिक मोशन से या वाइब्रेशन से ईएम वेव बनता है, और ये दोनों फील्ड एक दूसरे को परपेंडिकुलर रहते हैं। मींस अगर हम ईएम वेव का डायग्राम ड्रॉ करें तो ईएम वेव ट्रेवल कैसे करता है? तो अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो दूसरा हमारा मैग्नेटिक फील्ड उसको परपेंडिकुलर रहेगा। मींस ये 90 डिग्री, ये होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ये होगा magnetic field, electric field magnetic field, ये एक दूसरे को कैसे रहेंगे? परपेंडिकुलर, एक दूसरे को परपेंडिकुलर। तो इस तरह से ये वेव ट्रेवल करता है, परपेंडिकुलर रहता है इस तरह से, एक इलेक्ट्रिक वाला वेव और एक मैग्नेटिक वाला वेव। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को ट्रेवल करने के लिए मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती। ओके, इसमें material medium not required, so material medium की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। अगर मीडियम नहीं होगा फिर भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ट्रेवल कर सकता है। एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल है लाइट वेव। अब देखो सन और अर्थ, अगर हम देखें सन और अर्थ दोनों के बीच में मटेरियल नहीं है, मीडियम नहीं है, वैक्यूम है, दोनों के बीच में क्या है, वैक्यूम है। फिर भी सन से लाइट एनर्जी अर्थ पे आती है, फिर भी सन से लाइट एनर्जी अर्थ पे आती है। सन और अर्थ के बीच में वैक्यूम है, कुछ भी नहीं है, मटेरियल मीडियम कुछ नहीं है, फिर भी सन से जो लाइट है वो अर्थ पे आती है। So light is a electromagnetic wave, उसको मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अगर मटेरियल मीडियम होगा फिर भी ये ट्रेवल करती है।
अगर यहाँ एयर है या ग्लास है उसमें से लाइट ट्रैवल करती है, लेकिन मटेरियल मीडियम नहीं रहेगा फिर भी लाइट वेव ट्रैवल करती है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज समझ में आ गई। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को रिपीट करता हूं मैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किसे कहते हैं? इसमें दो फील्ड होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड। दोनों फील्ड एक दूसरे को परपेंडिकुलर रहेंगे, दोनों फील्ड एक दूसरे को परपेंडिकुलर रहेंगे। देन इन दोनों फील्ड के वाइब्रेशन की वजह से क्या क्रिएट होगा? Electromagnetic wave. Then electromagnetic wave को ट्रैवल करने के लिए मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, वैक्यूम से भी ये ट्रैवल कर सकता है। तो ये हो गया second type electromagnetic wave. Then जो अपना थर्ड टाइप है उसे कहते हैं मैटर वेव। थर्ड टाइप को क्या कहते हैं? मैटर वेव। तो इसका प्रॉपर स्टडी आपको ट्वेल्थ में करना है मैटर वेव का। मैटर वेव ये क्वांटम मैकेनिक्स में स्टडी किया जाता है। किसमें स्टडी किया जाता है? Quantum mechanics. अब ये वेव होता क्या है? अगर कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में हो, कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में हो तो उसके साथ एक वेव रहता है, उसके साथ एक वेव रहता है। अगर मैं भागने लगा, मैं ऑब्जेक्ट हूं, मैं भागने लगा, तो मैं मोशन में हूं, तो मेरे साथ क्या रहेगा? एक वेव रहेगा। उस वेव को हम क्या कहेंगे? Mechanical wave. A wave associated with the object is in motion. Okay, wave किसके साथ रहेगा? A wave associated with object in motion. जो भी ऑब्जेक्ट मोशन में होगा उसके साथ जो भी वेव रहता है, उसके साथ जो भी वेव रहता है उसे हम क्या कहते हैं? Matter wave. A wave associated with the electron, अगर इलेक्ट्रॉन, अ, मोशन में है तो उसके साथ जो वेव रहता है उसे हम क्या कहते हैं? मैटर वेव। तो किसी भी, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में रहेगा तो उसके साथ एक वेव एसोसिएट करता है। अगर पार्टिकल छोटा रहेगा तो वेव उसका बड़ा रहेगा, अगर पार्टिकल बड़ा रहेगा या मास ज्यादा रहेगा तो वेव छोटा रहता है, इसलिए वो दिखाई नहीं देता। लेकिन जो भी ऑब्जेक्ट मोशन में होता है उसके साथ एक वेव होता है, उसे कहा जाता है मैटर वेव। ठीक है, तो मैटर वेव समझ में आ गया। तो हमने वेव के तीन टाइप स्टडी किए। वेव के तीन टाइप, एक है मैकेनिकल वेव जिसको मटेरियल मीडियम रिक्वायर्ड होता है, सेकेंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसको मटेरियल मीडियम रिक्वायर्ड नहीं होता, और थर्ड मैटर वेव, ऑब्जेक्ट अगर मोशन में हो उसके साथ जो भी वेव रहता है उसे हम क्या कहते हैं? Matter wave. A wave associated with an object in motion उसे कहा जाता है मैटर वेव। तो ये समझ में आ गया तीनों वेव टाइप। देन अब देखो ये तीन वेव एक साथ मीन्स एक पॉइंट से स्टार्ट होंगे और कंटिन्यू मोशन में रहेंगे, ऐसे भी कुछ वेव होते हैं। या कुछ एक बाउंडेड मीडियम में होते हैं, उसके बाहर ये नहीं जा सकते, उसके बाहर ये नहीं जा सकते। एग्जाम्पल अगर हम गिटार लेते हैं, गिटार में दो पॉइंट पे स्ट्रिंग बंधा होता है, अगर गिटार पे वेव क्रिएट हो गया तो इस वायर पे ही रहेगा, वो आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है, ये एक टाइप होता है। दूसरा साउंड वेव, दूसरा क्या है, साउंड वेव। अगर किसी स्पीकर से साउंड आ रहा है तो ये कंटिन्यू ट्रैवल करता रहता है, ये क्या होता है, कंटिन्यू ट्रैवल करता रहता है मीडियम में। हाँ, उसकी जो वॉइस है वो या उसका एम्पलीट्यूड है वो कम होता जाएगा, वो अलग बात है, लेकिन कंटिन्यू ट्रैवल करता रहता है। या सन से जो लाइट आ रहा है अर्थ के पास आ रहा है, बाकी प्लैनेट के पास भी जा रहा है, कंटिन्यू ट्रैवल कर रहा है, तो ऐसे वेव को कहा जाता है ट्रैवलिंग और अ प्रोग्रेसिव वेव। तो ये तीन टाइप हो गए, ठीक है। तो कुछ वेव कंटिन्यू ट्रैवल करते हैं, इसलिए उसे क्या कहते हैं, ट्रैवलिंग वेव और प्रोग्रेसिव वेव। ट्रैवलिंग वेव और अ प्रोग्रेसिव वेव। जो वेव कंटिन्यू ट्रैवल करते रहते हैं वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो, वो ईएम वेव हो या फिर वो मैकेनिकल वेव हो, जो भी कंटिन्यू ट्रैवल करता है उसे हम क्या कहेंगे, ट्रैवलिंग वेव और अ प्रोग्रेसिव वेव। तो एक ही डायरेक्शन में, ओके, ये क्या करते हैं, continue travel in given direction. So given direction में ये कंटिन्यू ट्रैवल करते रहते हैं, ऐसे वेव को हम क्या कहते हैं, ट्रैवलिंग वेव और प्रोग्रेसिव वेव। अब जब ये ट्रैवल करते हैं तो ये क्या करते हैं, एनर्जी ट्रांसफर करते हैं, energy transfer from one point to another point, ये चलता रहता है, इसे कहा जाता है प्रोग्रेसिव वेव। तो ये हो गया वेव का इंट्रोडक्शन। ये क्या हो गया, वेव का इंट्रोडक्शन। तो आज हमने स्टडी किया साउंड में क्या, साउंड का इंट्रोडक्शन हमने स्टार्ट किया था। तो साउंड होता क्या है, sound is a wave. Okay, sound क्या है, वेव है। वेव क्या होता है, wave is a disturbance which which transfer energy and momentum from one point to another point. और जब ये एनर्जी और मोमेंटम ट्रांसफर हो रहा है तो particle of medium remain stationary या फिर एक जगह पे वाइब्रेट करते रहेंगे, लेकिन अपनी पोजीशन छोड़ के दूसरी जगह पे नहीं जाते। देन वेव के तीन टाइप होते हैं। एक होता है मैकेनिकल वेव, जिसको मीडियम मटेरियल, मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है ट्रैवल करने के लिए, ऐसे वेव को हम कहते हैं मैकेनिकल वेव। सेकेंड होता है ईएम वेव, जिसको मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती, जिसमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड होता है जो एक दूसरे को परपेंडिकुलर होता है। तीसरा होता है मैटर वेव, ये ऑब्जेक्ट के साथ होता है, जो भी ऑब्जेक्ट मोशन में रहेगा उसके साथ जो वेव एसोसिएट करता है उसे कहा जाता है मैटर वेव। देन हमने स्टडी किया ट्रैवलिंग और अ प्रोग्रेसिव वेव, ट्रैवलिंग और अ प्रोग्रेसिव वेव, जो वेव कंटिन्यू ट्रैवल करता रहता है और अपनी एनर्जी वन पॉइंट टू दूसरे पॉइंट में ट्रांसफर करता रहता है और कंटिन्यूसली ट्रैवल करता रहता है, ऐसे वेव को हम क्या कहते हैं, ट्रैवलिंग और अ प्रोग्रेसिव वेव। तो ये था हमारा साउंड चैप्टर का इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट लेक्चर में हम जो स्टडी करने वाले हैं वो है मेन प्रॉपर्टीज। मेन प्रॉपर्टीज, तो मेन प्रॉपर्टीज अच्छे से आपको उसको स्टडी करना होगा, फिर तो ही आपको वेव चैप्टर समझ में आएगा। अगर वो प्रॉपर्टी पे ध्यान नहीं दिया तो आपको आगे दिक्कत आ सकता है। तो बेसिक बेसिक प्रॉपर्टी है छोटे छोटे, तो उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे। तो हम आज ये चैप्टर या ये जो हमारा इंट्रोडक्शन है साउंड वेव, ये पहला लेक्चर हम यहाँ स्टॉप करते हैं। Okay, thank you.